Hi friends, welcome back to my channel. ये है मेरा एक छोटा सा गार्डन। ये है मिर्च का पेड़, आप देख सकते हैं एक भी जगह नहीं है जहाँ मिर्च ना हुआ हो। और ये है संगा प्याज और ये है आपका राजमा का पेड़ और ये है लौकी का पेड़। छोटे से जगह में ही हम गार्डनिंग किए हैं अपने छत पे। और ये है स्ट्रॉबेरी का पेड़, ये है लहसुन की कली, ये है स्ट्रॉबेरी का पेड़, ये है बैगन का गाछ। और इस एक गाछ में बहुत सारा कॉम्बिनेशन है, तुलसी, एलोवेरा और राजमा। और ये है टमाटो का पेड़। अब बगल में जो छाई देख रहे हैं ये कीटनाशक के लिए रखा जाता है। छाई बहुत ही अच्छा होता है, कीट नहीं लगता है इससे पेड़ में, थोड़ा सा डाल देने पे। हम आज लिट्टी का लेके आए हैं, तो ये है आलू पहले बॉईल कर लेते हैं। Uttra pradesh style का हम लिट्टी लेकर आए हैं। यह पहले आलू को हम बॉईल कर ले रहे हैं। गैस पे आप जो भी खाना बनाएं उससे ज़्यादा टेस्टी कहीं लकड़ी के काठ का होता है, इसीलिए हम लिट्टी आज Uttra pradesh style में ही लेके आए हैं। ये है मिर्चा, लहसुन, अचार, धनिया पत्ता, जवाइन मंगरेल और ये है सातू। पहले सातू को तैयार कर लेते हैं। पहले मिर्चा को बारीक कट कर लेंगे। ये लहसुन का हम कट कर ले रहे हैं। हम एक उत्तर प्रदेश का और एक स्टाइल का प्याज वाली लिट्टी लेकर आएंगे, तो सातू में ही प्याज डाल के बनता है वो वाला Recipe. यह है लहसुन और प्याज, लहसुन और कच्चा मिर्च हम कट कर लिए हैं। ये धनिया पत्ता धो के रखे हैं, ये देसी धनिया पत्ता है, ये धनिया पत्ता भी हम दे देंगे इसमें। अजवाइन मंगरेल दोनों को अच्छे से एक मिक्स कर लेंगे। अच्छे से पहले हाथों से मैश कर लिया जाता है। और ये है आम का अचार, ये घर पे ही बनाया गया है, इसका भी Recipe हम आपके सामने लेकर आएंगे। ये है नमक one tablespoon, one and half tablespoon. ये चार आदमी का लिट्टी बन रहा है, इसके अनुसार दिया गया है। और ये है लहसुन की कली जो हम अपने गार्डन से आपको दिखाएं, वही गार्डन से थोड़ा सा कट कर लिया गया है।
ये लहसुन की कली आलू के पराठे में भी देने से बहुत अच्छा लगता है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसको हाथ से अच्छे से मैश करने के बाद इसमें थोड़ा सा सरसों तेल देंगे। टू टेबल स्पून सरसों तेल दिया गया है। उसको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे इसमें। इसको थोड़े देर तक मिक्स करना पड़ता है ताकि सारे इंग्रेडिएंट्स अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसको हम भर के दिखाएंगे आपको कैसे, जैसे मोमोज़ बनाया जाता है उसी टाइप का है। पहले गोल करते जाएंगे बाटी जैसा, फिर उसमें हम सत्तू भर के और भीतर की तरफ दाबते हुए इसको क्लोज़ कर देंगे। हमारा लिट्टी बनकर तैयार हो चुका है। ये लिट्टी हम आपको गोईठे पे बनाकर दिखाएंगे। गोईठे का एक अलग ही गोईठा प्लस लकड़ी का बनाकर दिखाएंगे। बहुत ही टेस्टी होता है ये खाने में। हम शहर में रहते हैं तो गांव का कुछ कुछ खाना बहुत ही टेस्टी हो जो याद आता है तो हम यहाँ पे भी बना के अपने घर पे खाते हैं। आप गैस पे तो बहुत बना के ट्राई किए हैं, एक बार ऐसे ट्राई करके देखिए और मुझे Comment में बताइए कैसा लगा आपको। ये ऐसे पहले सारा गोईठा नीचे सजा लेंगे। ये देसी टच देसी Recipe है। थोड़ा सा किरासन तेल देंगे और ये है लकड़ी। फिर उसके ऊपर से सजा देंगे। आपको एक एक स्टेप करके दिखाया जा रहा है ताकि जब आप नया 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 भी स्टार्ट करें तो इसे देखकर आप खुद भी बना सकें अपने घरों में। अब ये तैयार हो चुका है। जब ये पूरा जल जाएगा, देख रहे हैं आप कैसा कितना खूबसूरत लग रहा है। ऐसे ही इसी के ऊपर आपको जब ये गर्म हो जाएगा तब इसको नीचे बैठा देना है और इसके ऊपर लिट्टी को रखना है।
इसका जो डस्ट है ये नहीं रह जाता है, क्योंकि हम इसको अच्छे से दो तीन कपड़े अच्छे से झाड़ना पड़ता है ताकि इसका सारा डस्ट निकल जाता है। इसीलिए आप सोच रहे होंगे होंगे कि ये सारा डस्ट पेट में जाएगा तो बहुत ही ख़राबी करेगा, लेकिन इसका डस्ट नहीं लगता है। जब इसको हम अच्छे से झाड़ देते हैं, तीन चार टावल इसको पोंछ देते हैं, तभी इसके ऊपर घी लगाते हैं। और ये है टमाटो को भी इसमें पका ले रहे हैं। अब देख सकते हैं हमारा लिट्टी हल्का हल्का पकना शुरू हो चुका है। ये हमारा बैगन, ये हमारा टमाटो और ये हमारा आलू। लिट्टी पककर तैयार देख सकते हैं आप, थोड़ा सा भी डस्ट इस पर लगा नहीं हुआ है। ये जो बॉईल किए थे आलू को, उसका पहले चोखा बना लेते हैं। इसमें देंगे कच्चा मिर्च बारीक कटा हुआ, थोड़ा सा सरसों तेल, थोड़ा सा नमक। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसमें आलू का अलग है, बैगन का है, फिर से टमाटर का चोखा। ये तीन चोखा के साथ आप जब लिट्टी खाएंगे ना तो आपको आपका गांव का याद आ जाएगा। यह है धनिया पत्ता, कच्चा मिर्च और प्याज। ये ये है बैगन का चोखा बनाने में। हम जब शहर में रहते हैं तो अपने गांव को बहुत मिस करते हैं, लेकिन लॉकडाउन पीरियड में हम अपने गांव जा भी नहीं पाते हैं। ये है नमक। तो हम लोग देसी food देसी स्टाइल में लेकर आए आपके सामने कि कुछ गांव को मेमोरेबल और भी याद यादगार ताज़ा हो जाए आपका। और ये है सरसों तेल। अब बनाना है टमाटर का। तीन टमाटर है और कच्चा प्याज, कच्चा मिर्च। इसमें देंगे थोड़ा सा नमक और इसको अच्छे से मैश कर देंगे, अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये हमारा टमाटर का भी चटनी बनकर तैयार हो चुका है। तो ये तीन चोखा है, आलू का चोखा, बैगन का और टमाटर।